Question is HCF and LCF or LCM of the two numbers are respectively 21 and 4641. If one of the number line between 200 and 300, find the two numbers. क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि हमारे पास HCF दे रखा है एंड LCM दे रखा है, HCF दे रखा है 21 एंड LCM दे रखा है 4641 और जो नंबर्स आएंगे जो हम निकालेंगे वो क्या लाई करनी चाहिए, 200 एंड 300 के बीच में लाई करनी चाहिए हमारे पास। तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेते हैं, ए इंटू बी का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, LCM अपॉन HCF, ठीक है। ये हम यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, ए इंटू बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। दो नंबर्स की वैल्यू कैसे हो सकती है, LCM अपॉन HCF, ठीक है। तो ये आ जाएगा 4641 अपॉन 21। तो ए इंटू बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, 221। यहाँ से ए इंटू बी क्या आ जाएगा हमारे पास 221। तो ये हमारे पास हमने हमें, अ, पहले भी देखा था पहले वाली वीडियो में। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, इनके क्या करते हैं, को प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। को प्राइम फैक्टर क्या होते हैं, जिसका HCF क्या होता है, इक्वल टू 1 होता है, जिसमें कोई भी कॉमन नंबर नहीं होता। अब 221, एक तो क्या होता है कि सब में को प्राइम फैक्टर एक तो क्या बनेगा 220 इंटू वन के साथ तो बनता ही बनता है एक नंबर इटसेल्फ खुद इंटू वन, तो ये एक को प्राइम फैक्टर हो गया। Then another इसका क्या बन सकता है, 13 इंटू सेवनटीन एक को प्राइम फैक्टर बन सकता है। इनमें भी क्या है, HCF क्या है, 1 है, कोई भी कॉमन नंबर नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो अब हम पहले क्या करते हैं, इस फैक्टर को अगर हम देखते हैं 220 इंटू वन को अगर हम देखते हैं, इसको हम क्या करते हैं, 220 इंटू वन को HCF से मल्टीप्लाई करना होता है। HCF क्या है, 21, 21, इससे अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये नंबर को अगर आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो ये क्या आ जाता है, 200 और 300 के बीच में लाई नहीं करता, तो ये फैक्टर तो एग्जिस्ट हमारे पास नहीं कर सकता। ये इस फैक्टर को हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। Then second पे अगर हम चेक करते हैं 13 इंटू सेवनटीन HCF से हम मल्टीप्लाई करते हैं 21 इंटू 21, ठीक है। तो 21 इंटू 13 की जो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ये आ जाएगी 273, ठीक है। एंड then 17 into 21 की जो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास आ जाएगी 357 आ जाएगी, ठीक है। Then ये जो दोनों वैल्यू है 200 एंड 300 के बीच में क्या करती हैं, लाई भी करती हैं। तो हमारे पास दो जो नंबर्स हैं ए और बी की वैल्यू जो आ जाएगी हमारे पास ए 273 एंड बी की वैल्यू जो आ जाएगी 357, ठीक है। तो यही हमें दो नंबर्स फाइंड आउट करने थे। क्लियर है स्टूडेंट्स, ठीक है, thank you.